नमस्कार दोस्तों, genius science में आप सबका बहुत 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 स्वागत है। दोस्तों आज का ये जो हमारा क्लास है, लाइव सेशन है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आपको, क्योंकि इस सेशन में मैं आपको maharastraBoard ने सब सब्जेक्ट के लिए जो QuestionBanks दिए हैं उनमें से मैं केमिस्ट्री के QuestionBank के बारे में मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। ये QuestionBank अगर हम अच्छी तरह से, अगर राइट वे से और परफेक्ट तरीके से अगर इस क्वेश्चन पेपर का, इस QuestionBank का अगर हम बहुत राइट वे से प्रिपरेशन करेंगे तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बहनों, मेरे स्टूडेंट, मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको तकरीबन 100 मार्क्स आपको आराम से मिल सकते हैं आउट ऑफ मार्क्स। अगर आप ये केमिस्ट्री का पूरा QuestionBank कंप्लीट करोगे तो जितने भी सारे क्वेश्चन बैंक्स दिए गए, क्लास टेंथ के QuestionBank हो, क्लास ट्वेल्थ के QuestionBank हो, और इन सब QuestionBank के बैंक में जो कुछ भी क्वेश्चंस दिए हैं, ये क्वेश्चंस बहुत ही एक्सपर्ट लोगों ने बनाए वाले हैं, बहुत ज़बरदस्त लोगों ने बना, बनाए वाले हैं। और हर एक चैप्टर के ऊपर जो कुछ भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए गए हैं, जो कुछ भी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन दिए गए हैं, जो भी लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस दिए हैं, ये सब बहुत सोच समझकर दिए वाले हैं, बहुत सोच समझकर निकाले वाले हैं। इसलिए मैं आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, ये पूरा QuestionBank आप अच्छी तरह से प्रिपेयर करें। जो कुछ भी आपके पास जो टाइम बचा हुआ है, ये टाइम का आप परफेक्ट तरीके से मैनेजमेंट करें, प्लानिंग करें और पूरा QuestionBank आप चैप्टर वाइज कंप्लीट करें। चैप्टर वाइज केमिस्ट्री और फिजिक्स का तो बहुत ही जबरदस्त है और बहुत ही भारी है, आप अच्छी तरह से इसका प्रिपरेशन करें। चलो अभी मैं आज के इस क्लास में मैं आपको केमिस्ट्री के QuestionBank के बारे में समझाने वाला हूं, टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाला हूं कि कैसे आप इसको बहुत अच्छी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। यहां तो QuestionBank में तो आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। क्या है इंस्ट्रक्शन देखो, मार्च 2021 फक्त विद्यार्थ्यांना प्रश्न प्रकारांचा सराव करून देण्यासाठीच म्हटलेलं आहे। च च देण्यासाठीच हेच प्रश्न परीक्षेत येतील का? बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन पूछते कि सर यही क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे क्या? बेटा इन्होंने कहा नहीं, मैं कहता हूं यही क्वेश्चन आ जाएंगे, बस इससे ज्यादा कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है, बस यही क्वेश्चन कर लो। ओके, आगे देखते हैं आगे क्या है। देखो, देन सदर प्रश्न संचातील प्रश्न बोर्डाच्या प्रश्नपत्रिकेत येतीलच असे नाही याची नोंद घ्यावी। यानी कि ये प्रश्न आएंगे या नहीं आएंगे ऐसा परफेक्टली कह नहीं सकते, यही क्वेश्चन आएंगे ऐसा नहीं, लेकिन मैं कहता हूं यही क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि मैंने ये पूरा QuestionBank का इवैल्यूएशन किया है, मैंने हर एक क्वेश्चन को पढ़ा है, हर एक चैप्टर के क्वेश्चन को पढ़ा है। मेरा तकरीबन अभी तक मेरा 23 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है क्लास, क्लास ट्वेल्थ को फिजिक्स और केमिस्ट्री टीच करने का मेरा एक्सपीरियंस 23 साल का है। तो इस 23 साल में हर साल में दो क्वेश्चन पेपर, अगर ये टोटल दो क्वेश्चन पेपर को अगर हम कंपेयर करेंगे तो ये तकरीबन बनते हैं 46 क्वेश्चन पेपर। कितने? 46 क्वेश्चन पेपर अभी तक मैंने देखे हैं। अगर इन 46 क्वेश्चन में से इवैल्यूएशन करने के बाद समझ में आता है कि ये जो QuestionBank दिया गया है आपको, ये बहुत भारी है, बहुत जबरदस्त है, तो इसके लिए आप इसका परफेक्ट तरीके से तैयारी करें। All each and every question chapter wise करें, चैप्टर वाइज करें। यहां एक जबरदस्त इवैल्यूएशन दिया है केमिस्ट्री के इस QuestionBank में, चैप्टर वाइज क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि इस QuestionBank में जो डिस्ट्रीब्यूशन दिया है, उन्होंने जो कुछ भी बनाया है ये इस तरीके से बनाया है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हर एक चैप्टर के ऊपर, कौन सा फर्स्ट जो चैप्टर है उसके ऊपर 10 क्वेश्चन, सेकंड में 10 क्वेश्चन, सॉरी 10 क्वेश्चन, सेकंड में 9 क्वेश्चन, थर्ड में 7 क्वेश्चन, 7 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन, 9 क्वेश्चन, 9 क्वेश्चन, 8 क्वेश्चन, 7 7 7 7 करके ये 7 7 7 आगे के हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। अगर आप पूरा टोटल कैलकुलेशन करोगे तो एक एवरेज में एक 8 क्वेश्चन पकड़ लिए तो चलेगा, 8 क्वेश्चन।
सोलह अट्टा एक जनरली हंड्रेड क्वेश्चन के आसपास, हंड्रेड क्वेश्चन के आसपास एमसीक्यू है बेटा, ये एमसीक्यू और आपके बोर्ड के क्वेश्चन के ऊपर बनाए गए, बुक के ऊपर बनाए गए है ना। तो एमसीक्यू को चांस हो सकता है, एमसीक्यू दूसरे आ सकते हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि 50% एमसीक्यू यही आएंगे, क्योंकि क्वेश्चन पेपर बनाते वक्त टीचर का एक एटीट्यूड होता है कि जो मिनिमम लेवल का, जो ग्राउंड लेवल का जो स्टूडेंट होता है उसको भी अच्छी तरह से मार्क्स मिले, और जो टॉपर लेवल का जो बच्चा होता है, टॉप लेवल का जो स्टूडेंट होता है उसको आउट ऑफ ना मिले, आउट ऑफ ना मिले, वो आउट ऑफ ना ले सके, ऐसा भी एक तीन चार मार्क्स का क्वेश्चन बनाया जाता है। तीन चार मार्क्स तो ऐसे क्वेश्चंस होते हैं कि वो बहुत ही ज़बरदस्त फिरकी लेते हैं हमारी, टीचर की भी कभी-कभी फिरकी लेते हैं, है ना। फिर भी जो एमसीक्यू जो है ना, तो एमसीक्यू में अगर नहीं आएंगे, मानता हूं नहीं आएंगे, एमसीक्यू को बहुत चांस है, एमसीक्यू दूसरे भी डाल सकते हैं, एमसीक्यू बहुत सारे अपने पास अवेलेबल होते हैं। लेकिन हम अगर very short answer, short answer, short answer second, long answer इनके बारे में देखेंगे तो यही क्वेश्चन आ जाएंगे। क्योंकि अगर किसी भी चैप्टर के ऊपर शॉर्ट आंसर निकालना बोले तो कितना हो सकता है। अगर अपना जो रोटेशनल डायनामिक्स चैप्टर है इसके ऊपर अगर हम, अगर हमें शॉर्ट आंसर क्वेश्चन निकालने हैं तो बीस पच्चीस क्वेश्चन बन सकते हैं, लेकिन उसमें तो दस क्वेश्चन यहाँ ऑलरेडी दिए गए हैं आपको, है ना। अगर तीस क्वेश्चन में से अगर हम रैंडमली भी क्वेश्चन डाल देंगे तो मिनिमम, मिनिमम अगर एक क्वेश्चन डालना है तो यानी कि एक क्वेश्चन दस में से अगर एक परसेंट भी आपको दस परसेंट भी निकालना है तो मिनिमम तीन क्वेश्चन आ जाता है, मिनिमम तीन क्वेश्चन। तो मैं आपको कहता हूं कि ये जो short, very short answer question है, ये पूरा का पूरा प्रिपरेशन करो। ये जो शॉर्ट आंसर है जो सेकंड लेवल के हैं, है ना, इनके जो मास डिस्ट्रीब्यूशन है, मास डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से ये क्वेश्चंस बनाए गए। तो ये क्वेश्चंस यही इसी चैप्टर में इतने ही बनते हैं। थ्योरम तो नहीं दे सकते, इसमें डेफिनेशन होगा, कोई छोटा सा डेरिवेशन होगा, बस इतने छोटे छोटे क्वेश्चन थोड़ा सा बनाया था। ये जो शॉर्ट आंसर सेकंड लेवल के हैं, ये भी क्वेश्चंस आपको, यानी कि एक चैप्टर में मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि अगर कोई टीचर कितना भी होशियार हो, कितना भी टैलेंटेड हो, कितना भी टैलेंटेड हो और कितना भी कहता हो कि मैं बहुत भारी टीचर हूँ, मैं बहुत ही ज़बरदस्त टीचर हूँ, मैं बहुत एक्सपीरियंस्ड टीचर हूँ, फिर भी वो टीचर 35 से ज़्यादा क्वेश्चन एक चैप्टर में तैयार नहीं कर सकता। अगर ये 10 क्वेश्चन अगर हम छोड़ देंगे तो ये बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे, हर एक सेंटेंस के ऊपर बन सकता है। इसको मैंने शुरुआती में आपको कहा है कि यही इसमें से आ सकते हैं, दूसरे आ सकते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन में से ज़्यादा आएंगे, इनमें से और भी ज़्यादा आएंगे ये। और ये जो होते हैं ना लॉन्ग आंसर वाले, ये क्वेश्चन डालना होता है अपने चैप्टर में है एक तकरीबन 4 या 5 क्वेश्चन है ऐसे लॉन्ग आंसर के, 5 क्वेश्चन है, 5 में तो 3 यहाँ पे दिए गए हैं, 5 में तो 3 यहाँ के यहाँ पर ऑलरेडी दिए गए हैं। तो अगर आप ये 3 क्वेश्चन कर लेते हैं परफेक्टली, ये 3 क्वेश्चन अगर आप करते हैं तो ये परफेक्ट यही आएगा बेटा, इसमें से कुछ नहीं आएगा, है ना। मैं श्योरली कहता हूं कि इसका बहुत ज़बरदस्त तरीके से, अच्छी तरीके से आप इसका प्रिपरेशन करें, आपका बहुत फायदा होने वाला है। थर्ड चैप्टर जो है 7 8 6 6 3 और ये टोटल 30 क्वेश्चन है। उसके बाद ये जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, फिफ्थ चैप्टर है, फिफ्थ चैप्टर के ऊपर देखो ये 40 क्वेश्चन है, 36 क्वेश्चन है, 34 क्वेश्चन है। छोटे छोटे चैप्टर होकर भी उनके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन के ऊपर तो बड़े तो है ही, लेकिन छोटे ऊपर, छोटे के ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन है। कौन कौन है बेटा? कल्पना सातव, वेलकम बेटा, वेलकम। और कौन कौन है अभी जल्दी से कमेंट करो बेटा। शैलेश सोनवणे, अतुल जाधव, डोंट वरी बेटा, मेरा कुछ भी पढ़कर नहीं हुआ है, क्या मैं 20 दिन दिल से पढ़ूं तो मुझे 70 मार्क्स मिल सकते हैं क्या? Please give me reply, I am big fan of you, thanks sir ji. बेटा अगर आप ये जो 20-25 दिन आपके पास बचे हुए हैं, अगर इसका आप अगर परफेक्ट तरीके से प्लानिंग करते हैं, परफेक्ट तरीके से प्लानिंग करते हैं ना, तो आपको 70% तो मिलेंगे ही बेटा। लेकिन ये जो QuestionBank है यही QuestionBank करो, इससे ज़्यादा दूसरा कुछ करने की जरूरत नहीं है। आराम से यही क्वेश्चन आप कर सकते हैं। और कौन कौन है बेटा? मुंजाजी शेळके है, सर लेक्चर स्टार्ट करा, केला बेटा, ओके मुंजाजी शेळके। उसके बाद सुपर नोवा गेमिंग, वेलकम बेटा, कमेंट करे बेटा, कमेंट करे, सब बच्चे कमेंट करें, ओके। सब जितने भी सारे बच्चे अभी लाइव सेशन पे है वो सब बच्चे कमेंट करें, ओके। तो चलो आगे बता देता हूँ आगे का <clears throat> एक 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 चैप्टर के बारे में अभी हम यहाँ पे देखेंगे। तो चलो नेक्स्ट वाला देखते हैं। ये टोटल 509 क्वेश्चन है बेटा, अगर इसके बारे में पूरा कैलकुलेशन करेंगे हम तो 509 क्वेश्चंस है, तो 509 क्वेश्चन में से ज़्यादा कुछ भी नहीं आता। ओके बेटा, ये जो एस ए क्रिएशन है बेटा, ऐसे कुछ भी मैसेज मत करो। आपका जो है एक मीनिंगफुल कमेंट करो बेटा, मीनिंगफुल चार्ट करो, मीनिंगफुल है ना, मीनिंगफुल चार्ट करोगे तो यहाँ पे दिखेगा। अगर कुछ भी चार्ट करोगे तो कुछ भी नहीं दिखेगा बेटा। यहाँ हेल्ड रहता है, हेल्प पे ऑटोमेटिकली हेल्प पे मैंने उसकी सेटिंग करके रखी है, ऑटोमेटिकली हेल्ड हो जाता है वो। अगर आलतू फालतू कुछ भी करोगे तो यहाँ पे कमेंट नहीं दिखता, उसका मीनिंगफुल कमेंट होना बेटा है। और अच्छा, अगर आलतू फालतू कमेंट करोगे तो वो कमेंट नहीं दिखता यहाँ पे, मैंने सेटिंग करके रखी है उसको। ओके चलो अब ये QuestionBank के बारे में है ना, तो देखो Chemistry QuestionBank <clears throat> chapter first के है, सॉलिड स्टेट के ऊपर मार्क्स तीन एंड विथ ऑप्शन पाँच मार्क के लिए, विदाउट ऑप्शन तीन मार्क्स के लिए और विथ ऑप्शन पाँच मार्क्स के लिए है। यानी कि मिनिमम आपको तीन मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ इसके ऊपर सॉल्व करने ही होंगे। तो देखो एमसीक्यू आपको टेन दिए हैं। Following types of solid contain the molecules as constituent particles, that the molecular solid, ये करेक्ट आंसर है। Following crystal systems okay contains four Bravais lattice, that is the orthorhombic है ना। पेज नंबर सेवन पे, पेज नंबर फोर पे है, ये दिए गए लोकेशन के साथ। केमिस्ट्री का बहुत ज़बरदस्त बनाया गया है क्वेश्चन में। An octahedral void is surrounded by octahedral है ना, a four sphere, three sphere, eight sphere and six sphere. मैं आपको बता देता हूं कि जो हमारा <clears throat> ओके, जो हमारा विद्या प्राधिकरण है M S C R T, तो M S C R T में हर सब्जेक्ट का एक सेपरेट सेक्शन होता है, डिफरेंट सेक्शन होता है। Okay, good morning, good morning बेटा, गुड मॉर्निंग। डिफरेंट सेक्शन होता है और केमिस्ट्री के सेक्शन में केमिस्ट्री के आ, काम बनता है, फिजिक्स के सेक्शन फिजिक्स का, मैथ के सेक्शन में मैथ का, दसवीं के सेक्शन में दसवीं का है, फिर भी उसमें केमिस्ट्री का अलग, साइंस का अलग होता है, मैथ का अलग होता है, सब सेक्शंस अलग होते हैं, है ना, क्लास वाइज। तो हर एक सेक्शन में अपना अपना वो लोग काम करते हैं, एक्सपर्ट बैठे हुए रहते हैं। तो उन एक्सपर्ट में से एक केमिस्ट्री का जो QuestionBank बनाया गया है, ये अच्छी तरीके से बहुत सॉर्टिंग करके, बहुत प्लानिंग करके ये बनाया गया है, ज़बरदस्त है, मुझे बहुत पसंद आया ये। ओके, चैप्टर के यानी कि पेज नंबर के साथ भी यहाँ पे लिखा गया है which of the following is an amorphous solid. तो ये देखो पेज नंबर सेकंड पे है, तो कॉपर सल्फेट है, मैग्नीशियम, इसको हम टार कहते हैं, है ना, tar. Then the paired cation anion vacancy is called Schottky defect है। Okay, the unit cell of simple, कुछ क्वेश्चंस ले रहे हैं हम, लेकिन आगे जो है हर एक चैप्टर के ऊपर क्वेश्चंस कैसे दिए हैं और किस तरह से और उनका किस तरह से प्रिपरेशन करना चाहिए, हर एक चैप्टर के बारे में आगे हम देखेंगे। Okay, then system has the atoms at 8 corners, hence the number of atoms in unit cell is 8, 3, 1 और 2। इसका एक आंसर करेक्ट है यहाँ पे। In crystal lattice formed by primitive unit cell, the space occupied by the unit space occupied by the particle, particle में जो कुछ भी स्पेस ऑक्यूपाई किया जाता है वो 52.4 है। उसके बाद a compound is made up of two elements X Y, X Y, the crystallize in BCC structure, BCC body centred cubic. Okay, the atom of X are present at the corners of cube. Then the atoms of Y are present at the center of cube. The formula of the compound is, तो एक्स वाई फार्मूला होता है उसका। और उसके बाद the sodium crystal in BCC structure, BCC, the if the each length of unit cell is 4.3 into 10 raised to power 8 centimeter, then the radius of sodium is 1.86 10 to the power of minus 8. तो एक चैप्टर में इतने ये ऑब्जेक्टिव्स बनाए गए हैं, इनमें से एक तो आ सकता है, आ जाएगा। जितने भी दिए 100 जो है एमसीक्यूज एवरेज में 100 है, तो 100 में से एक दो तो आराम से आ जाएंगे, आराम से आ जाएंगे, है ना। अगर नहीं भी आते हैं तो इसके ऊपर एमसीक्यूज बहुत सारे बन सकते हैं, बहुत सारा चांसेस है एमसीक्यू के लिए। लेकिन ये जो शॉर्ट आंसर की जो क्वेश्चंस है, ये 10 क्वेश्चंस है इस चैप्टर के ऊपर। तो ये दस चैप-, 10 क्वेश्चन में से write the effect of density of the substance in the Frenkel defect. ये जो है, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि इतने शॉर्ट आंसर इतने बनाए हैं, बनाए हैं। उसके बाद ये शॉर्ट आंसर उसमें से 2 मार्क्स के question, then short answer question उसमें से 3 मार्क्स के क्वेश्चन, और long answer question that is the 4 marks. ये देखो 4 मार्क्स के क्वेश्चन कितने बनाए गए यहाँ पे, तो यहाँ पे 4 मार्क्स के क्वेश्चन तकरीबन, ये देखो 4 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पर 3 क्वेश्चंस दिए गए। ज़्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं इसके ऊपर, लेकिन इनमें से आने का एक 50% तो पॉसिबिलिटी, ये क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि यही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, अभी तक पूछे गए ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये इस तरह से एक चैप्टर के ऊपर है। अब ये दूसरा चैप्टर है, देखो this one is the chapter second. अब हम इसका सॉल्यूशन चैप्टर वाइज सॉल्यूशन में बाद, बाद में आपको बताने वाला हूं। अभी खाली हम यहाँ पे यहाँ पर हम खाली सिंपल तरीके से देखने वाले हैं कि इसमें, अ, किस तरीके से पूछा जाता है और किस तरह से के तरीके से पूछा गया है। एक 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 करके बीट हम यहाँ पे देखेंगे। ओके <clears throat> ओके, तो आगे क्या देखेंगे, नेक्स्ट वाला हम नेक्स्ट सॉल्यूशन चैप्टर के ऊपर। सॉल्यूशन चैप्टर मैंने पूरा पूरा टीच किया है, उसके लिंक आपको अपने, अ, Telegram इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स है उसके ऊपर क्लिक करो और क्लिक करके आप चैप्टर वाइज वहाँ पे लिंक दी गई, दिए गए हैं, तो उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप पूरा चैप्टर के वीडियोस देख सकते हैं। ओके, तो देखो sugar dissolves in water. Okay, sugar is non polar, water is polar, it forms hydrogen bonding with water and sugar and water are both polar. तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग तैयार करता है। इस तरह से सॉल्यूशन के ऊपर, सॉल्यूशन टोटल चैप्टर है हमें चार मार्क्स के लिए विदाउट ऑप्शन और विथ ऑप्शन है ये सिक्स मार्क्स, यानी कि सिक्स मार्क्स का ऑप्शन है आपको, सॉरी दो मार्क्स का ऑप्शन है। उसके बाद आगे का देखते हैं। <clears throat> ये देखो, अ, solubility of gas in water decreases with increase in temperature. ये है solubility of gas in water decreases with increase in temperature. त्यानंतर पुढचा आहे unit of Henry's law constant, that is the bar वगैरह। This one is the mole per litre per bar, unit of Henry's law constant. त्यानंतर colligative properties of solutions are depend upon number of solute particles. त्यानंतर पुढे the following solution और solvent has maximum vapour pressure, खालीपैकी कोणत्याचा असतो, then the zero point five metre copper sulphate solution. Okay, अशा प्रकारे या चॅप्टरवर तुम्हाला हे प्रश्न बनवलेले आहेत. यांच्या संदर्भात जेही काही अडचणी असतील आपण यांचा डिटेलमध्ये सोल्युशन देणार आहोत. एकदम सविस्तररित्या तुम्हाला सोल्युशन मिळून जाईल मित्रांनो, कारण का याचा पूर्ण पूर्ण व्यवस्थितरित्या, अं, तयारी मी याची करून ठेवलेली आहे. आपण चॅप्टर वाईज सोल्युशन यांचा पूर्ण देऊया. दररोज एक चॅप्टरचं सोल्युशन मी तुम्हाला इथे देईन, दररोज एक चॅप्टरचं. <clears throat> ओके, त्यानंतर, अ, स्टेडी रोल. आता इथं व्हेरी शॉर्ट आन्सरच्या बाबतीत what are hypertonic solution, okay, what is the cryoscopic constant, write the effect of dissolution of non volatile solute on freezing point of the solvent. त्यानंतर write the expression for the relative lowering of vapour pressure, Raoult's law.
हे पूर्ण चॅप्टर वाईज किती मार्काचे ते एक मार्काचे प्रश्न एवढे आहेत. त्यानंतर दहा प्रश्न, त्यानंतर शॉर्ट आंसर क्वेश्चन जो है <clears throat> उसके बाद दो मार्क्स के हैं, टोटल सिक्स क्वेश्चंस बनाए गए हैं, इसका पूरा सॉल्यूशन आपको मिलेगा। ओके राजू बर्वे बेटा एक ही कमेंट करो बेटा, एक ही एक ही कमेंट करो बेटा। कैसे स्टडी करना है उसका लिंक मैं अभी आपको यहाँ पे दे रहा हूं। आज शाम को क्लास है, अनअकैडमी का क्लास है और उसी क्लास की लिंक अभी मैं यहाँ पे दे देता हूँ। अनअकैडमी पे आज शाम को क्लास है बेटा, उस क्लास को आप ज्वाइन हो जाओ। चलो ये है क्लास को, आज शाम को क्लास है कि हम फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स यानी कि तकरीबन तीन सब्जेक्ट का स्टडी कैसे करना चाहिए उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। वो है शाम छः बजे क्लास है अपना, सिक्स पी एम को उस क्लास को ज्वाइन करो। इस लिंक के ऊपर क्लिक करो और सीधा ऐप डाउनलोड करो। ऐप डाउनलोड करने के बाद वहाँ पे आपको, वहाँ पे आपको, अ, एक गोल सेलेक्ट करना होगा, तो वहाँ फाउंडेशन एन टी एस सी सेलेक्ट करो। उसके बाद थोड़ा नीचे आने के बाद, आगे जाने के बाद आपको, अ, वीडियो ज्वाइन करने से पहले आपको एक कोड पूछेगा, तो कोड देते समय आप यही वाला कोड दे दो, ये जो मैं अभी आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, S I R S A T H S I R, Sirsat sir. ये कोड मांगता है, वहाँ पे एक कोड मांगा जाता है, तो कोड में यही वाला दे दो, S I R S A T H S I R. कोई स्पेस देना नहीं है, स्मॉल लेटर में नहीं है, खाली कैपिटल लेटर में। सर तुमने फाइव मिनट लेक्चर लेट किया है, हाँ बेटा ओके चलो। तो उसके बाद <clears throat> then for very dilute solution osmotic pressure is given by pi equals to N two R T by V, that is the V is the volume in L containing N2 moles of non-volatile solute. Okay, establish the equation of molar mass of the solute. तर याचं पूर्ण सोल्युशन तुम्हाला मी, अ, चॅप्टर वाईज सोल्युशन यांचं देणार आहे. तर त्या चॅप्टर वाईज सोल्युशनच्या वेळेस आपण सगळ्यांनी प्रेझेंट राहायचं आहे. ओके, त्यामध्ये तुम्हाला डिटेलमध्ये ह्या सर्व बाबी मी तिथे शिकवणार आहे. ओके, त्यानंतर पुढचा पाहूया आपण. पुढच्या चॅप्टरमध्ये शॉर्ट आन्सर याच्यात किती दिलेले आहेत, हे दोन मार्काचे क्वेश्चन झाले इथे. ओके, त्यानंतर तीन मार्कामध्ये टोटल पहा, this one is the six questions. यहाँ पर भी न्यूमेरिकल्स है, ये देखो ये तीन मार्क्स के न्यू-, न्यूमेरिकल्स है.
उसके बाद 4 मार्क्स का सॉल्यूशन के ऊपर ये इतने सारे क्वेश्चंस हैं, लेकिन 4 मार्क्स के क्वेश्चन में न्यूमेरिकल्स नहीं दिए हैं। ओके, आयनिक इक्विलिब्रिया जो बहुत ज़बरदस्त चैप्टर है ये, मैं ये चैप्टर एक, अ, आज शाम से शुरू करने वाला हूँ। आयनिक इक्विलिब्रिया, अगर आपको कुछ डाउट है, कुछ डिफिकल्टी है तो वो चैप्टर आप मेरे साथ कर सकते हैं। What is the percentage dissociation 0.1 molar solution, that is the acetic acid. Ionic equilibria के बारे में ये कितने क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं, 7 क्वेश्चंस है बेटा। बहुत ही ज़बरदस्त चैप्टर है ये, बहुत ही ज़बरदस्त चैप्टर है, बहुत ही भारी चैप्टर है। और शॉर्ट आंसर क्वेश्चन इसके ऊपर दिए हैं, 8 क्वेश्चंस दिए हैं शॉर्ट आंसर के, 1 मार्क्स के, वेरी शॉर्ट के। और शॉर्ट आंसर जो कि 2 मार्क्स के क्वेश्चन है, ये देखो इतने सारे क्वेश्चंस है, 6 क्वेश्चंस दिए गए हैं। उसके बाद शॉर्ट आंसर सेकंड टाइप के 3 मार्क्स के इसी चैप्टर पर 1 2 3 4 6 दिए गए हैं। Okay, long answer question, this is the 4 marks, और ये 4 marks derive the pH, pOH and 14, ये डेरिवेशन देना है, बहुत ही भारी है, बहुत ही ज़बरदस्त है। ओके, अब केमिकल थर्मोडायनामिक्स, ये भी अच्छा चैप्टर है, इसमें से भी इस तरह के पॉइंट्स दिए गए हैं। वेरी शॉर्ट आंसर में 1 मार्क्स के है, इसके 7 एमसीक्यूज दिए गए हैं, है ना। तर अशा पद्धतीने हा पूर्ण चॅप्टर वाईज दिलेले आहे, तुम्ही यांचा व्यवस्थितरित्या अभ्यास करू शकता। आणि चॅप्टर वाईज जे काही पाहायचे आपल्याला पूर्ण सोल्युशन ते आपण सेपरेटली यानंतर दररोज एक चॅप्टर, फिजिक्सचा एक चॅप्टर, केमिस्ट्रीचा एक चॅप्टर, दररोज एक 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 चॅप्टरचं सोल्युशन आपण उद्यापासून पाहणार आहोत। ओके, या पद्धतीने electrochemistry 5 marks, okay, this one is the 5 marks के लिए हा चैप-, ये चैप्टर है, 7 मार्क्स का है, इसमें इतने सारे हैं। ओके, लेकिन इस क्वेश्चन, ये चैप्टर में ज़्यादा क्वेश्चंस हो सकते हैं। Long answer question that is the 4 marks. Chemical kinetics, ये भी बहुत ज़बरदस्त चैप्टर है, इसके ऊपर भी शॉर्ट आंसर, लॉन्ग आंसर, इस तरह से क्वेश्चन दिए गए। तो इस तरह से हमारे तकरीबन जो 16 चैप्टर है तो 16 चैप्टर में के 16 से 16 कंप्लीट दिए गए। एलिमेंट्स ग्रुप 16, 79, 18, 6 मार्क्स का है, 8 ऑप्शन है। ओके, उसके बाद ये very short answer, short answer 3 marks के इतने सारे क्वेश्चंस है। डिस्टिंग्विश दिया है, एक्सप्लेन ट्रेंड दिया गया है, उसके बाद चाल्कोजेंस के बारे में बताया गया है, 3 physical properties. Okay, then long answer question, यहाँ पे 3 क्वेश्चंस दिए गए हैं, 3 क्वेश्चंस। ओके, उसके बाद Trans transition and inner transition elements, इसके बारे में भी इतने सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं एक मार्क्स के। Very short, short answer, short answer second type, long answer 4 marks के। उसके बाद ये देखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, हम्म, बहुत ज़बरदस्त, वेरी गुड। तो ये इस तरह से ये क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं। इनका सॉल्यूशन हम regular A eleven alcohol phenols and ether regular इनका सॉल्यूशन हम लेने वाले हैं। कल से रेगुलर क्लास होगा अपना। 12 नंबर का aldehydes, ketones and carboxylic acid, ये वाला very short answer type, short answer question, short answer third marks, 3 marks, ये 4 मार्क्स। ओके, उसके बाद 13 नंबर का अमाइंस, लॉन्ग आंसर 4 मार्क्स के क्वेश्चन इसके ऊपर, बायोमोलिक्यूल्स, ओके, ये वाला इस तरह से है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से बनाए गए हैं। Okay, question number 4, nice, short answer question, short answer, है ना। तो इस तरह से यहाँ पे पूरे के पूरे चैप्टर के बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको दिया है। अगर इसमें कुछ शंका भी आती है तो आप आराम से हम डिस्कस कर लेते हैं, चैप्टर में पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे हम। ओके, तो दोस्तों इस आज के लाइव सेशन के लिए यहाँ पे रुकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ और इस चैनल की, इस वीडियो की लिंक अपने दोस्तों को भी शेयर करें। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक भी करें और कल से सॉल्यूशन के लिए मेरे साथ आप रेडी रह सकते हैं। पूरे चैप्टर का सॉल्यूशन हम लेने वाले हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक जय हिंद, जय Bharat, bye bye, thank you.